अबे यार shinchan एक बात बता, तू मुझे यहाँ पर क्यों लेकर आया है? ये तो तेरे स्कूल का टाइम था ना, तुझे लेट नहीं हो जाएगा? और ये सब चल क्या रहा है यहाँ पर? दो बस खड़ी है, बाहर इतनी लंबी लाइन लगी है, जरा मुझे बताओ कि यहाँ पर चल क्या रहा है। अरे फ्रैंकलिन भैया, मैं आपको बताना भूल ही गया, आज हमारी स्कूल पिकनिक में लेकर जा रही है, इसलिए मैं आपको यहाँ पर लेकर आया हूँ, यहीं से हमारी बस जाएगी। क्या पिकनिक? अबे यार तुझे पहले बताना चाहिए ना, तू मुझे यहाँ पर आके बता रहा है। और एक बात बता, ये लाइन में तो बस बड़े बच्चे दिखाई दे रहे हैं, तेरे स्कूल में तुम लोग ही छोटे हो क्या? अरे नहीं नहीं ऐसा नहीं है, छोटे बच्चों की लाइन अंदर जा चुकी है, अब खाली बड़े बच्चे हैं। इसका मतलब तुम लोग लेट हो चुके हो। लेट हुए नहीं है, आपने करवाया है। अरे तो चौप, मुझे थोड़ी ना पता था कि आज इनकी पिकनिक है। तुम लोगों को प्लान तो अच्छे से याद है ना? एक मिनट गाइस, ये लोग किस प्लान की बात कर रहे हैं? याद रखना, वो पुलिस स्टेशन बचना नहीं चाहिए, उसे पूरी तरीके से उड़ा देना। वैसे भी हमारे एरिया में वही एक पुलिस स्टेशन है, जब वही नहीं बचेगा तो पुलिस ऑपरेट कहाँ से करेगी? ओ भाई साहब, गाइस ये लोग तो पुलिस स्टेशन उड़ाने की बात कर रहे हैं। shinchan मेरी बात सुन, तूने सुना अभी उन्होंने क्या कहा? वो लोग पुलिस स्टेशन उड़ाने वाले हैं। अरे नहीं फ्रैंकलिन भैया, ऐसा थोड़ी ना होता है। अरे यार मिंचान, मैंने अपनी कानों से सुना है। अरे अपनी कानों से क्या होता है, अपने कानों से बोलो। अरे अपनी अपने छोड़ना, फिलहाल हमें इन्हें रोकना चाहिए। अरे फ्रैंकलिन भैया पागल हो गए हो क्या? ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला, कोई कुछ भी बोलता है और आप मान लेते हो। एक तो देखो सारे बच्चे अंदर जा चुके हैं, आप हमें और लेट करवा दोगे, छोटे बच्चों की स्कूल चली जाएगी। प्लीज अभी हमें जाने दो ना, मैं ये पिकनिक मिस नहीं कर सकता। इतने अच्छे लोग आए हुए हैं और इतनी प्यारी दीदियां भी आई है। चलो अभी आप जाओ, हम लोग को अंदर जाने दो। shinchan ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला। अरे प्लीज ऐसा मत करो, हमें जाना है। ये तो तेरी जिद है अब। अरे जिद नहीं है, ये मेरी इच्छा है। प्लीज ये पिकनिक कैंसिल मत करवाओ, मैं आपके हाथ जोड़ता हूँ। देख shinchan मेरी बात सुन, ये गुंडे अभी भी यहीं पर है, क्या पता ये तुम्हारे साथ चले जाए, मैं खतरा नहीं ले सकता। हमें पहले पुलिस स्टेशन जाके इन्फॉर्म करना होगा, उसके बाद तुम्हें यहाँ पर आके छोड़ूंगा। अरे पर फ्रैंकलिन भैया तब तक बस निकल जाएगी। अरे मिंचान अगर बस चली भी गई ना तो ये लोग तुम्हें जहाँ पर भी पिकनिक लेकर जा रहे हैं ना, मैं तुम्हें सीधा वहीं पर छोड़ दूंगा। अरे पर फ्रैंकलिन भैया फिर क्या मजा आएगा, सारे बच्चे तो बस में हैं, हमें भी मजे करते हुए जाना है। मुझे कुछ नहीं सुनना, चुपचाप आके गाड़ी में बैठो, हम अभी के अभी पुलिस स्टेशन जाएंगे। अरे क्या यार फ्रैंकलिन भैया बहुत गलत कर रहे हो, मैं तो मजे नहीं कर पा रहा, कम से कम इन दोनों को तो करने दो। तो चौप तुझे किसने बांध के रखा है क्या? तू भी चला जा अपने दोस्तों के साथ घूमने। अरे यार मेरे दोस्त भी सारे कुत्ते हैं, जब तक उनके मालिक उन्हें घुमाने नहीं लेकर जाते वो कैसे जाएंगे? तो अब इसमें मेरी क्या गलती है, मैं क्या करूं? अरे तो आप भी तो मेरे मालिक हो, आप भी मुझे घुमाने लेकर जा सकते हो ना। ओ भाई भूल जा, मैं तुझे कहीं लेकर नहीं जाने वाला। तू जाकर करता ही क्या है, या तो पूरा टाइम सोता रहेगा या तो खाएगा और हगेगा। अब उसके लिए बाहर जाने की क्या जरूरत है, वो तो तू यहीं पर कर सकता है। आप हमेशा बहाने ही देते रहो। अरे नहीं नहीं चौप, फ्रैंकलिन भैया एकदम सही बोल रहे हैं, तुम ऐसा ही करते हो। हाँ चौप भैया, ये करते हुए तो मैंने भी आपको देखा है। ये देखो फ्रैंकलिन भैया के दोनों चमचे बोले, तुम घूमने जा रहे हो ना इसलिए ऐसा बोल रहे हो, अगर तुम्हारी ये पिकनिक नहीं होती तो तुम भी मेरा साथ देते। ओ भाई साहब माफ कर देना, गलती से हो गया।
देखा मेरी सारी चीजें नजर आती है, आप जो ये बार बार गाड़ी ठोकते रहते हो उसका क्या?
अरे तो चौक में जानबूझ के थोड़ी ठोकता हूँ, हो जाता है। अरे अभी तो संभल की। अरे यार आज हो क्या रहा है। चलो गाइस जल्दी से पार्क करते हैं। अच्छा हुआ हम लोग पहुंच गए। पता नहीं क्या हो गया, मैं कॉन्सेंट्रेट ही नहीं कर पा रहा था। बच्चों यार जल्दी जल्दी आ जाओ, हमें अंदर जाके बात भी करनी है। अरे आ रही है ना। अब मेरी बात ध्यान से सुनो, ये पुलिस स्टेशन है, यहाँ पर मस्ती मत करना, वरना हम इन्हें इन्फॉर्म करने आए और तुम्हारे वजह से ये मुझे ही जेल में ना डाल दे।
अरे नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं होगा।
चौप यार तू तो बोली मत, तू भी इनके साथ लगा हुआ होता है। तुम बच्चों को तो जल्दी से जेल होगी नहीं, कांड तुम लोग करते हो और फंसता मैं हूँ।
अरे फ्रैंकलिन भैया आप चिंता मत करो, ऐसा कुछ भी नहीं होगा।
मिनचैन यार तुझ पर तो भरोसा है, पर ये shinchan पर नहीं है।
अरे अगर ऐसा बोलोगे ना तो मैं जबरदस्ती मस्ती करूंगा।
अच्छा ठीक है नहीं बोलता, अब एकदम शांति से अंदर चलो, जाकर बात करते हैं। ओहो भाई साहब, इन्होंने तो पहले से किसी को पकड़ के रखा है। आ, ऑफिसर मुझे एक बात करनी थी, जरा आप सुनेंगे?
दिखाई नहीं दे रहा है, मैं पहले से बिजी हूँ, अंदर जाकर बात करूँ।
अच्छा ठीक है, एक काम करते हैं, उस ऑफिसर से जाके बात करते हैं, ये शायद हमारी बात सुन ले। सर मेरे पास आपके लिए एक बहुत ही जरूरी खबर है और इम्पोर्टेंट भी, प्लीज एक बार सुन लीजिए।
हाँ बोलो क्या हुआ है?
दरअसल आज मेरे भाइयों को स्कूल है ना पिकनिक पर लेकर जा रही थी और मैं उन्हें बस में छोड़ने गया था। वहां पर मैंने कुछ गुंडों की बात सुनी, वो लोग बोल रहे थे कि आज पुलिस स्टेशन उड़ाने वाले हैं।
एक मिनट, क्या बकवास कर रही हो? मेरा टाइम खोटी मत करो वरना उठा के जेल में डाल दूंगा। अगर मस्ती करनी है तो कहीं और जाकर करो।
मैं सच बोल रहा हूँ, झूठ नहीं बोल रहा।
मैंने तुमसे एक बार कहा ना, मेरा टाइम बर्बाद मत करो, ये पुलिस स्टेशन है।
सर मैं इसीलिए यहाँ पर आया हूँ ना, मैं आपको वार्न करने आया हूँ।
तुम हमें वार्न करोगे?
अरे यार
एक मिनट, यहाँ पर आओ मेरे पीछे, पता नहीं ये क्या बकवास किए जा रहा है। ये लो मेरे सर से बात करो।
आ, सर मैंने जो इनको बताया ना वो एकदम सच है, वो लोग पुलिस स्टेशन उड़ाने वाले हैं, मैंने अपने कानों से सुना था। भरोसा नहीं हो रहा तो मेरे भाइयों से पूछ लेना, वो भी मेरे साथ थे उस टाइम पर।
अगर ये बात झूठ निकली तो तुम पर बहुत बड़ा केस बन सकता है, तुम समझ रहे हो ना?
देखो जो मैंने सुना मैंने आपको बता दिया, मुझे इन सब में नहीं फंसना। मैं तो बोलता हूँ यहाँ से निकल जाओ जितना जल्दी हो सके, वरना बहुत पछताओगे।
तुम हमें मत बताओ क्या करना चाहिए और क्या नहीं, ऐसी धमकियां हमें रोज मिलती है, तो क्या करें हम डर जाए और दुबक के बैठ जाए, फिर हम किस काम के हैं?
सर वो तो अभी आपकी मर्जी, मैं बस इतना ही कहना आया हूँ।
देखो पहली बात तो हम किसी अरे गहरे गुंडे से डरते नहीं है, और अगर ऐसा होने भी वाला होगा तो हम उन्हें पहले ही पकड़ लेंगे। हमारी नजर चारों बाजू है, अब जाओ यहाँ से, पता नहीं कहाँ कहाँ की बातें सुनकर आ जाते हैं। इसे अगली बार अंदर आने मत देना, फालतू में मेरा टाइम वेस्ट किया। पता है मैं कितना बिजी हूँ, गुस्सा तो इतना आ रहा है कि अभी तुम्हें उठाकर जेल में डाल दूं और बराबर तुम्हारी सुताई करूं। जब तक प्रसाद मिलेगा नहीं तुम लोग सुधरोगे नहीं ना।
सर यार आप लोग मुझे गलत ले रहे हो, मैंने इसमें कुछ भी झूठ नहीं बोला, जो था सब कुछ आके बता दिया, वरना मुझे क्या पड़ी है।
क्या पड़ी नहीं अब पड़ेगी, निकल यहाँ से। ये आजकल के बच्चे पागल हो गए हैं, प्रैंक करने के चक्कर में कुछ भी करते रहते हैं।
गाइस यार ये लोग तो मेरी बात ही नहीं सुन रहे, मुझे क्या छोड़ो, एक तो इतना कंसर्न लो, उसके बाद ये सब सुनना पड़े, इन्होंने तो मुझे जलील ही कर दिया है।
अरे क्या हुआ फ्रैंकलिन भैया, आप इतनी जल्दी कैसे आ गई?
अरे वो लोग मेरी बात ही नहीं सुन रहे, उनको लग रहा है मैं उनके साथ प्रैंक कर रहा हूँ या फिर मस्ती कर रहा हूँ।
हाँ वैसे आपकी शक्ल भी ऐसी है, कौन बोलेगा आप सच बोल रहे हो।
चौप यार है ना, बिना फालतू की बकवास मत कर।
अरे छोड़ो ना फ्रैंकलिन भैया,
इसमें हम लोग क्या ही कर सकते हैं, हमारी थोड़ी ना कोई गलती है। हाँ वैसे गलती तो हमारी नहीं है। एक काम करो चलते हैं यार यहाँ से, पता चला मुझे बाहर खड़ा देख लिया तो इनको लगेगा मैं सच्ची में कुछ प्लान कर रहा था। इससे पहले डंडे पड़े, निकलना सही रहेगा।
वैसे अभी shinchan और मिंचन की पिकनिक का क्या करना है?
छोड़ना अभी पिकनिक को, मेरा मन किधर जाने का नहीं है।
अरे क्या फ्रैंकलिन भैया, पर हमारा तो मन था ना, प्लीज ऐसा मत करो।
shinchan मुझे ठीक नहीं लग रहा है, वो लोग पुलिस स्टेशन उड़ाने की बात कर रहे थे, क्या पता स्कूल बस उड़ा दे, उनका कोई भरोसा थोड़ी है। और आजकल क्राइम कितना बढ़ गया है, मैं ये सब जानते हुए भी तुम्हें जाने दूंगा ताकि तुम लोग मजे कर पाओ, तो फिर इसमें गलत मैं ही होऊंगा, क्योंकि कल को उठ के तो कुछ हो गया तो ये मेरी जिम्मेदारी होगी पूरी।
अरे shinchan भैया, फ्रैंकलिन भैया एकदम सही बोल रहे हैं, ये रिस्की हो सकता है, हमें इनकी बातों पर भरोसा करना चाहिए। अरे क्या यार मिंचन, भरोसा करे या ना करे, बात तो इनकी माननी ही पड़ती है, ये हमसे बड़े हैं ना, इसलिए हमेशा धौंस जमाते रहते हैं।
अरे नहीं नहीं shinchan, ऐसी बात नहीं है, इस बार तो मुझे भी फ्रैंकलिन भैया पर भरोसा हो रहा है। देखा चॉप भी मेरी बात मान गया, shinchan अभी तू भी मान जा। मुझे क्या पड़ी है जो मैं तुम्हारा पिकनिक कैंसिल करवाऊं?
अरे मुझे तो लगता है आप हमसे जलते हो।
सामने देखो। ओ भाई सब बच गया बाइक वाला। और एक बात बता, मैं तुमसे क्यों जलूंगा?
क्योंकि हमारी पिकनिक में बहुत सारी खूबसूरत दीदियां आने वाली थी ना।
अबे यार तेरी गाड़ी उधर ही अटकी है। मेरी बात सुनो, ये पुलिस वालों के लंच का टाइम है, हमारे पास यही मौका है, इससे पहले कि इन्हें पता चले हम ये पुलिस स्टेशन उड़ा देंगे। तुमने पूरी तैयारी की है ना?
हाँ बॉस, हमने पूरी तैयारी कर ली है।
ये हुई ना बात, तो जितना जल्दी हो सके काम को शुरू कर देते हैं, इससे पहले इन्हें पता लगे और ये बाहर आए, क्योंकि अगर ऐसा होता है तो हमारा प्लान हम पर भारी पड़ जाएगा और हम पकड़े जाएंगे।
नहीं बॉस, आप चिंता मत कीजिए, हम बिल्कुल पकड़े नहीं जाएंगे। अभी तो जस्ट वो निकले हैं, उन्हें आने में टाइम लगेगा। जब तक वो अंदर खाना खा रहे हैं उन्हें थोड़े धमाके भी खिला देंगे।
ये हुई ना बात, तो चलो जल्दी से जाओ।
अच्छा ठीक है बॉस, मैं जा रहा हूँ, पहले बॉम्ब लेकर आ जाता हूँ। ये रहे बॉम्ब, इनके धमाके इतने जोरदार होंगे कि आवाज दूर दूर तक जाएगी। फिर हमारा खौफ इस शहर में और भी ज्यादा बढ़ जाएगा।
<laughs> यही सुनना था मुझे।
अब देखिए बम तो लगा दिए हैं, धमाके शुरू हो जाएंगे। वाह वाह वाह, क्या बात है, सब लोग डर के भाग रहे हैं।
अब ये पुलिस स्टेशन तो गया।
जरा यहाँ का हाल तो देखिए बॉस। अब जल्दी से फोन करके सबको बता देता हूँ। मेरी बात सुनो, काम पूरा हो चुका है, अब हम लोग जितने क्राइम करना चाहे कर सकते हैं। मैं तुम्हें फोटो भेज रहा हूँ, इस बात को आग की तरह फैला दो कि ये काम किसने किया है, ताकि शहर में अपना दबदबा बना रहे, दूसरी गैंग अपने सामने आने की हिम्मत ना करे। अब बॉस यहाँ से निकलने की बारी है, क्योंकि आसपास के लोग आएंगे, मीडिया आएगी, उन्हें पता नहीं चलना चाहिए कि ये काम हमारा है। जब तक इन्हें पता चलेगा हम रफू चक्कर हो जाएंगे।
अरे क्या हो गया फ्रैंकलिन भैया, आप इतने उदास क्यों खड़े हो? अरे कुछ नहीं मिनचैन, तुम लोग जाके टीवी देखो।
अरे ये देखो ना, फ्रैंकलिन भैया का मूड पूरा खराब है, क्या करे shinchan भैया?
अरे मुझे कुछ नहीं करना, मेरा भी मूड खराब है, मुझे पिकनिक जाने नहीं मिला, मुझसे बात मत करो।
अरे वो तो मुझे भी जाने नहीं मिला है। फ्रैंकलिन भैया कुछ खाने का बना रही हो क्या?
पता नहीं क्या हो गया है, सुबह से ऐसे खड़े हैं।
अच्छा ठीक है छोड़ो, इन्हें थोड़ी देर अकेला छोड़ देते हैं, हम लोग जाके टीवी देखते हैं। आ जाओ shinchan भैया और चॉप भैया, हमारा फेवरेट कार्टून आने वाला है, जल्दी से टीवी को चालू करता हूँ।
गाइस यार पता नहीं क्या होगा, मुझे तो डर लग रहा है। तुम दोनों यहाँ पर क्यों खड़े हो? तुम दोनों को टीवी नहीं देखना।
अरे अभी वो कार्टून शुरू होने में थोड़ा टाइम है।
एक मिनट यार, किसका फोन आ रहा है? सैम, हाँ बोल।
अरे फ्रैंकलिन, तुझे पता चला क्या, हमारे शहर में किसी ने पुलिस स्टेशन उड़ा दिया है और वो धमाका बहुत ही बड़ा था। चारों बाजू बस वही चर्चा हो रही है।
क्या बात कर रहा है, उड़ा भी दिया?
अरे यार तू तो ऐसे बात कर रहा है जैसे तुझे पहले से पता था।
हाँ बस कुछ ऐसे ही समझ ले। मैंने ये बात सुनी थी और पुलिस स्टेशन जाके इन्फॉर्म भी किया था, पर उन्होंने मेरी बात नहीं सुनी और आखिर में ये चीज हो ही गई।
अच्छा ऐसी बात है, ठीक है चल कोई नहीं, अपना ध्यान रख।
shinchan मैंने जो बोला था ना, देख सच हो गया, उन्होंने पुलिस स्टेशन को उड़ा दिया है।
अरे आपको कैसे पता?
एक काम कर इधर आ, तुझे भी पता चल जाएगा। अगर इतनी बड़ी बात हुई है तो न्यूज में तो आ रही होगी। जल्दी से टीवी को चालू करके देखते हैं। मिंचन चैनल बदलना।
अच्छा ठीक है फ्रैंकलिन भैया।
न्यूज लगा, न्यूज
अभी लगाता हूँ।
शहर में हुआ एक बहुत बड़ा हादसा, किसी ने पूरे पुलिस स्टेशन को ही उड़ा दिया है और उस एरिया में वही एक पुलिस स्टेशन था। अब पुलिस को ऑपरेट करने में और भी मुश्किल होगी, यहाँ तक कि वहाँ के बहुत सारे पुलिस वाले भी घायल हो चुके हैं।
ओ भाई साहब, shinchan मिंचन चॉप मेरी बात सुनो, मुझे लगता है हमें वहां पर जाके देखना चाहिए, उन्हें हमारे मदद की जरूरत पड़ सकती है।
अरे रुको हम भी आते हैं।
जल्दी से आओ, मैं किसी के लिए रुकने नहीं वाला हूँ। काश उन्होंने मेरी बात पहले मान ली होती।
फ्रैंकलिन भैया आप तो एकदम सही बोल रहे थे।
तो मैंने तो बोला ही था ना, तुम्हें ही भरोसा नहीं था।
अरे मुझे तो था, shinchan को नहीं था।
अरे कोई बात नहीं, अभी हो गया ना। अच्छा हुआ हम लोग पिकनिक नहीं गए, मुझे तो जो लोग पिकनिक गए हैं ना उनकी टेंशन हो रही है। हाँ shinchan भैया आपने एकदम सही बोला, मुझे भी हो रही है।
तुम लोग इतनी चिंता मत करो, मुझे नहीं लगता उनका कोई प्लान था स्कूल बस उड़ाने का। उनका पूरा फोकस है ना उस पुलिस स्टेशन पर ही था।
अरे तो फिर हमें रोका क्यों?
क्योंकि shinchan मैं कोई चांस लेना नहीं चाहता था। अगर उनमें से कोई तुम्हारे स्कूल बस में घुस गया होता और बस को हाईजैक कर लिया होता तो?
अरे पहले आप इस पर ध्यान दो, गाड़ी ठोकते ही रहते हो, बाद में हाईजैक करवाना।
अरे यार बातों बातों में हो जाता है। चौप यार, यहाँ पर इतनी बड़ी टेंशन चल रही है, तुझे ये सब सूझ रहा है। जिसकी गाड़ी मैंने ठोकी उसने भी ध्यान नहीं दिया होगा।
अरे पर हम तो देंगे ना, एक खतरे से बचे इसका मतलब क्या एक्सीडेंट में जाया कर दे, अभी कुछ हो जाए तो?
शुभ शुभ बोल यार, सुबह से वैसे आड़ी टेढ़ी चीजें हो रही है।
अरे कुछ नहीं होगा, हमसे ज्यादा तो आप डर रही हो।
डरने वाली बात है इसलिए डर रहा हूँ। चलो बच्चों जल्दी से उतर जाओ। ओ भाई साहब, इन दोनों की तो हालत खराब है। मैंने बोला था यार कि यहाँ से निकल जाना। और जरा पुलिस स्टेशन का हाल देखो, ये तो पूरी तरीके से बर्बाद हो चुका है। अब तो पुलिस का काम बहुत दिन तक रुक जाएगा। जनरल भी यहाँ पर आए हुए हैं, इनसे जाके बात कर लेते हैं। सर कुछ पता चला ये किसने किया है? वैसे तो मैंने बात सुनी थी पर चेहरे ढंग से नहीं देखे थे, क्योंकि मुझे लगा अगर मैं उन्हें घूरूंगा तो उनको मुझ पर डाउट हो जाएगा।
मेरी बात ध्यान से सुनो, यहाँ पर बहुत बड़ा नुकसान हो चुका है, पर इसकी भरपाई करने में बहुत टाइम जाएगा। हमारे पुलिस वाले घायल हो चुके हैं, बहुत सारी एम्बुलेंस निकल चुकी है, पर ये दोनों जन पीछे ही छूट गए। इन्हें जल्दी से जल्दी हॉस्पिटल लेकर जाना होगा। क्या तुम इसमें हमारी मदद कर सकते हो? तुम्हारे पास तो गाड़ी भी है।
अरे सर बिल्कुल मैं मदद कर सकता हूँ, पर आप यहाँ से निकल जाइए, ये बिल्डिंग गिर जाएगी।
मेरी चिंता मत करो, ये सब मैंने बहुत देखा है, तुम अभी जाओ इन्हें लेकर।
अच्छा ठीक है। गाइस यार इन्हें जल्दी से जल्दी हॉस्पिटल पहुंचाना होगा। अरे फ्रैंकलिन भैया ये तो वही ऑफिसर है ना जिसको आपने जाके वो बात बताई थी। हाँ यार ये वही है जिन्होंने मुझे भगा दिया था, वो भी बेइज्जत करके।
देखा कैसे क्या हो गया देखते देखते।
अब जो हो गया सो हो गया, उसे छोड़ो, ये सब ठीक करने के बारे में सोचना होगा। अरे पर हम ये सब कैसे ठीक करेंगे? देख shinchan मैं मदद तो करवाऊंगा, ये लोग हमारे देश के लिए बहुत कुछ करते हैं तो ये हमारी जिम्मेदारी है। अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया आप एकदम सही बोल रही हो, shinchan भैया हम भी मदद करवाएंगे।
अरे पर आप लोग मदद करोगे कैसे?
अरे वो देख लेंगे आगे, पहले हॉस्पिटल तो पहुंचने दे, इनकी जान बच जाए वही हमारे लिए काफी होगा।
हाँ ये भी है, जल्दी जल्दी गाड़ी चलाओ।
अब इससे स्पीड क्या चलाओ, फिर ठोक दूंगा तो बोलेगा कि फिर से ठोक दिया, मैं नहीं चाहता इन्हें और कुछ हो। चलो गाइस हॉस्पिटल पहुंच गए, जल्दी से गाड़ी को पार्क करते हैं, इन्हें अंदर लेकर जाते हैं।
क्या हुआ डॉक्टर, ये दोनों ठीक तो हो जाएंगे ना? मुझे जल्दी से बताइए।
आ, सर ये ठीक तो हो जाएंगी पर इन्हें थोड़ा टाइम लगेगा रिकवरी में।
अच्छा ठीक है, आप अपनी पूरी कोशिश करो, इन्हें कुछ होना नहीं चाहिए। ये हमारे जाबाज ऑफिसर है, इन्होंने बहुत बड़े बड़े काम किए हैं, हमारे पास ऐसे ऑफिसर काफी कम है, तो प्लीज अपनी पूरी कोशिश करना।
अरे हाँ डॉक्टर अंकल प्लीज।
बच्चे तुम चिंता मत करो, फिलहाल कुछ और टेंशन की बात है। उन्होंने पुलिस स्टेशन के बाद इस हॉस्पिटल को भी उड़ा दिया था, वो तो हमारी नसीब थी, मेरे आदमी टाइम पर पहुंच गए थे तो वो लोग पूरा नुकसान नहीं कर पाए।
हाँ आप एकदम सही बोल रहे हैं, उनका पूरा इरादा था, उन्हें पता था कि पुलिस स्टेशन को उड़ाने के बाद हम पुलिस वालों का इलाज करने के लिए यहीं पर लेकर आएंगे, इसलिए उन्होंने ये हॉस्पिटल भी उड़ाने की कोशिश की, पर आपके आदमी टाइम पर आ गए थे इसलिए हम बच गए। अभी भी हमें बहुत चीजों की जरूरत है जो कि धमाके में उड़ गई थी, मैंने वो मंगाई है पर उन्हें आने में टाइम लगेगा, बस तब तक ये सरवाइव कर जाए।
ये आप क्या बोल रहे हो, मुझे डराओ मत।
सर जो भी है मैं आपके मुंह पर बोल रहा हूँ, हमें झूठ बोलना नहीं आता, हम डॉक्टर है, जो होगा वही बताएंगे। और तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया, तुम इन्हें टाइम पर यहाँ पर लेकर आ गए, कम से कम इसका खून तो रोक पाए हम।
मेरी बात सुनो लड़के, तुमने बहुत अच्छा काम किया, तुम्हारा नाम क्या बताया?
आ, मेरा नाम फ्रैंकलिन है।
देखो उन्होंने पुलिस स्टेशन को उड़ा दिया है, मुझे लगता है तुम हमारी मदद कर सकते हो। हमें पुलिस स्टेशन को फिर से बनाना होगा और इस बार पहले से मजबूत। बोलो इसमें हेल्प करोगे?
अरे क्या बात कर रही हो, एक पुलिस स्टेशन बनाना है।
अरे फिर तो बहुत मजा आएगा। ये काम मजे नहीं मेहनत का है, अगर कर सकते हो तो ही हाँ बोलना।
सर देखिए मैं गारंटी तो नहीं देता, पर मैं अपनी पूरी कोशिश कर सकता हूँ।
मुझे कोशिश ही चाहिए, गारंटी तो आज के जमाने में कौन ही देता है।
फिर तो मैं तैयार हूँ, जो करना पड़े करूंगा, अपनी पूरी ट्राई करूंगा पुलिस स्टेशन बनाने की, पर मुझे फंड की जरूरत पड़ेगी, बिना पैसों के कैसे होगा?
उसका इंतजाम देखते हैं कैसे करना है। फिलहाल तुम ये सब सोचो कि शुरुआत कहाँ से करोगे।
शुरुआत का तो मैं देख लूंगा। क्या बोलते हो shinchan मिंचान और चॉप? अरे मैं तो तैयार हूँ। अरे मैं भी तैयार हूँ।
मेरे तो हाथ ही नहीं है, मुझे थोड़ी ना काम करना है, मैं तो वैसे भी तैयार हूँ।
देख रहे हो गाइस क्या बुरे हाल हुए पड़े हैं, पुलिस वाले घायल है, पुलिस स्टेशन तबाह हो चुका है। अगर आपको इसका सेकंड पार्ट देखना है कि आगे क्या होने वाला है तो जल्दी से कमेंट कर दो। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करो, नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो। उसी के साथ हमें FOLLOW कर लेना, Instagram पर आईडी स्क्रीन पर आ रही होगी या फिर डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। मैं मिलूंगा आपसे अपनी अगली वीडियो में। जय हिंद।